प्रियों सिक्षार्थियों, हिंदी कावी की विकास यात्रा का यह दूसरा भाग है और इसके अंतरगत हम आधुनिक काल की प्रवृतियों के बारे में हम आपसे विस्तार से बाच्चीत करेंगे हमारे साथ हैं डॉक्टर वेद प्रकाश, प्रोफेसर अलिगर मुश्लिम इश्विद्याले से आपका स्वागत है सबसे पहले डॉक्साब हम जानना चाहेंगे कि आधुनिक काल की समयाव अधी क्या है और फिर उसकी मुख्य मुख्य प्रवृतियां कौन कौन सी है जी, राय साहब जैसा कि हम पिछले कारिकरम में ये देख चुके हैं कि रितिकाल की समय सीमा साड़हे अठारह सो अठारह सो पचास इसमी के आसपास समाप्त हो जाती है और उसी के बाद आधुनिक काल शुरू होता है ये सन अठारह सो पचास के आसपास आधुनिक काल के उदय का कारण ये माना जाता है कि भारत की जनता राजितिक रूप से बड़ी ज्यान से पूर्ण हो चुकी उसमें राजितिक चेतना आ चुकी है और हम सब जानते हैं कि हमारा पहला स्वाधिंता संग्राम 1857 में हुआ था तो हमें एक नई चेतना आ रही है और उस चेतना के भीतर ये माना जा रहा है कि अब अगर हमारे कश्टों को दूर करना है तो कोई ब्रह्म या ईश्वर नहीं करेगा बलकि हमी संगठित होकर इकठे होकर उन कश्टों को दूर कर पाएंगे तो एक नई तरह की चेतना भारतिय जनता के भीतर आ रही है और वो आंदुलन कर रही है मुक्ति के तो ये वो प्रस्थान बिंदु है जहां से हम आधुनिक काल की शुरुवात मानते हैं इस आधुनिक काल के भीतर अनेक चरण माने जाते हैं ये नवजागरण का काल भी है पुनरजागरण का काल भी है इस आधुनिक काल का पहला चरण माना जाता है भारतिय दुयो और जैसा कि हम पहले बात कर चुके थे कि हिंदी साहित्य के इतिहास के भीतर के कालों को पुकारने वाले जो नाम हैं कभी-कभी व्यक्तिक एंद्रित भी होते हैं और इस काल को जो शुरू होता है 1850 यिस्वी के आसपास और चलता है 1900 यिस्वी तक इसको भारतेंदु युक कहने का कारण ये है कि इसमें भारतेंदू एक साहित्तिक नेता के रूप में काम कर रहे है और आज के हमारे सिक्षार्थियों को ये बड़ा आश्चरी भी होगा कि उस समय का जो साहित्यकार होता था वो केवल साहित्यकार ही नहीं होता था वो समाज में होने वाली जो घटनाएं हैं उनमें हिस्सा भी लेता था भारतेंदू का व्यक्तित इतना बड़ा था कि वो साहित्यक नेता थे ही इसके साथ स्वादेशी आंदोलन में भाग लेते थे जगे जगे जाकर नाटक खेलते थे नाटक को नया बनाया उन्होंने साहित्यक भीतर एक नई चीज उन्होंने ये पैदा की कि वो लोक से जड़े जनता से जड़े जो हमारे अंद विश्वास हैं जो हमारी रूडियां हैं उन्होंने चोट की इसके साथ साथ उन्होंने अंग्रेजों का विरोध भी किया साहित्यक माध्यम से उन्होंने ये भी पहचाना कि हम भी मनुष्य हैं और अंग्रेज भी मनुष्य हैं लेकिन हम गुलाम हैं और वो भूप हैं वो राजा हैं ऐसा क्यों हो रहा है उन्होंने ये पहचाना कि हमारा जो धन है वो विदेश जा रहा है उन्होंने ये पहचाना कि हमारी भाषा को नश्ट किया जा रहा है हमारी संस्कृति को नश्ट किया जा रहा है तो इसी से ये पता लगता है कि भारते इंदू का व्यक्ति तो कितना बड़ा था और उनकी कविता के भीतर आपको दोनों चीज़ें दिखलाई पड़ेंगी वहाँ देशभक्ती भी दिखलाई पड़ेगी और राजभक्ती भी कभी कभी दिखलाई पड़ जाती है उसका कारण ये था कि अंग्रेजी सामराज्य का आतंक इतना था कि कभी-कभी दिखाने के लिए राजभक्ती भी की जाती थी इसके साथ साथ उनके यहाँ एक आदर्ष भी है अच्छे समाज का लेकिन उस समय की कभीता की परेशानी ये थी कि उसमें लिखी जा रही थी वो ब्रजभाशा में ही तो इसलिए भारतेंदू के समय में कभीता से ज्यादा महकून गद्य है जो की खड़ी बोली में लिखा जा रहा है क्योंकि उसमें राजनीतिक चेतना कभीता के मुकाबले कहीं ज्यादा है इसके साथ साथ भारतेंदू के मंडल के कुछ लोग भी थे जिसमें बालकृष्ण भट्र थे, प्रताप नायर्ण मिश्र थे, प्रेमघन थे ये सब मिलकर साहित्य को एक दिशा दे रहे थे इसी दिशा पर 1900 में जब ये काल खत्म होता है तो साहित्य के मंच पर आते हैं आचारे महावीर प्रसाद दुएदी वो एक पत्रिका निकालते थे सरस्वती उस पत्रिका का उन्होंने संपादन किया ये जो काल है दुएदी युग ये चलता है 1900 से लेकर 1918 इसमी तक इस काल को दुएदीुक कहने का कारण यह है कि दुएदी जी ने बहुत बड़ा काम यह किया कि उन्होंने कविता और गद्ध्य की भाशा को एक कर दिया यानि कि अब कखडी बोली में बाकाइदा कविता लिखी जाने लगी और भाशा का परिशकार किया जो व्याकरणिक गलतियां होती थी उसको वो सुधारते थे उनको ये लगता था कि इस समय हमें देश भक्ति की जरूरत है तो उसके लिए प्रेरित करते थे कवियों को और जन जीवन से कविता को जोडने के लिए जरूरी जी बिल्कुल जरूर जरूर उन्होंने ये भी देखा कि बंगला में मराथी में नई कविता लिखी जा रही है तो लोगों को उन्होंने प्रेरित किया कि हिंदी में भी इस तरह की नई कविता लिखी जाए उन्होंने अर में खड़ी बोली की स्रेश्ट कविता लिखी जानी शुरू हुई और आप ये देखेंगे के यहां देशभक्ती भी है आदर्ष भी है इतिविर्तात्मक्ता भी है नए नए चंदों का प्रियोग भी है प्रबंद काव्य भी है मुक्तक काव्य भी है मैथली शनगुप्त के बारे में ये कहा जाता है उन्होंने हर विशय पर कविता लिखी और अनेक छंदों का प्रियोग किया प्रबंद में भी लिखा और मुक्तक में भी लिखा ये जो पूरा धाचा है धीरे-धीरे नवजागरण का ये आगे बढ़ता हुआ पहुंचता है चायवाद में लेकि चायवाद का एक बहुत बड़ा योगदान ये है हिंदी कविता में कि उसे यसी लिए कहा जाता है डॉक्टर नगेंद्र ने चायवाद को कहा इस्थूल के प्रती सूक्ष्म का विद्रो कि भारतेंदु युक तक जो कविता सीधी सरल शब्दावली में लिखी जा रही है उसको बहुत अधिक कलात्मग बनाने की चेश्टा चायवाद ने की और इसके लिए उसने क्या किया एक तो व्यक्तिनिष्ठ था बहुत बड़ी चायवादी कविता में दूसरा कालपनिक्ता का बहुत प्रियोक किया गया तीसरा उसमें विभाव से यानि बाहरी संसार से ज्यादा मन के भावों पर बहुत कविता लिखी का माईनी इसका एक बहुत बड़ा उधारन है जिसके आप अगर शीरशक देखेंगे उसके सर्ग देखेंगे तो उसमें चिंता है आशा है शद्धा है विश्वा इस तरह के तो ये कविता बहुत सूक्ष्म हो रही है इसलिए इसको प्रतीक शैली वाली कविता कहा जाता है प्रेम का सौंधर्य का का प्रेम और सौंधर्य की कविता प्रकृती पर बहुत अच्छी कविता है छायवाद के भीतर लिखी गई इसके बाद वापस जब भारत में जनांदोलन आगे बढ़ने लगे स्वाधिंता आंदोलन गती पकड़ने लगा यहां मजदूर और किसान काम करने लगे तो एक नई प्रवत्ती फिर उभरी वो है प्रगतिवाद की और यह प्रगतिवाद इसने अपना दर्शन बनाया माक्सवाद को प्रगतिवाद के बारे में कहा जाता है कि वो माक्सवाद का साहितिक रूप है इसका कारण यह था कि यह कविता किसान मजदूर की वर्ग संगर्ष की बात बहुत करती है और इसके जो प्रतिनिधी कवी कहे जाते हैं वो नागारजुन हैं केदारना थगरवाल हैं, तरलोचन हैं, मुक्तिबोद भी इसमें शामिल हैं, शमशेर बहादूर सिंग भी हैं, ये सन 36 में शुरू होती है ये कविता, और इसके बारे में ये कहा जाता है कि ये समाज में जो संघर्ष है उसको रूप देती है, उसको वानी देती है, ये जो पिछड़ हुआ है, दलित है, शोशित है, उसके पक्ष में खड़ी हुई है ये कविता, इसके बाद इसी चीज़ को अगर और आगे देखें तो प्रगतिवाद का विरोध भी चला, अग्गे ने एक आंदोलन चलाया प्रियोगवाद का, और प्रियोगवाद में नई नई तरह से प्रियोगवाद में बहुत आया, जो धीरे धीरे जाकर नई कविता से जुड़ जाता है, बड़ा मुश्किल है नई कविता और प्रियोगवाद में अंतर करना, क्योंकि नई कविता जो है वो प्रियोगवाद की ही प्रुवर्तियों को लेकर बहुत धिकता है, कविता भी लिखी जा रही है इसके बाद इस नई कविता का विरोध करने वाले संसाठ के बाद के कवी भी आते हैं जिसको कविता के कवी कहा जाता है जो नई कविता में विश्वास नहीं करते जिनके आम मोह भंग बहुत ज्यादा गहरा हो गया प्रियोग भी बहुत साठोतरी कविता के ही कुछ सक्रियत जैसे सरवेश्वर हैं रगुवीर सहाय हैं पिर कुछ नए कवी भी जुड़ते हैं चंद्रकान देवताले हैं उसके बाद एक एक दश्रक की कविता शुरू हो गए उसके बाद हां नए नए आंदोलन आ रहे हैं उनकी समया उधी बहुत कम हैं मोटे रूप में आंदोलन तो दो ही बड़े हैं एक प्रगतिवाद एक नई कविता जो देर तक चलते हैं उसके बाद पांस साल छे साल नए नए आंदोलन आते हैं समाप्त हो जाते हैं बड़ी चीज जो है वह समकालिन कविता जिसके भीतर अने एक पीडियों के कव पी शामिल थे जिसमें राजे जोशी भी हैं अरुन कमल भी हैं उसके बाद जो नए नए कविया आए उसमें एकांश्री वास्तव भी हैं निलेश रगुमन्शी भी है महिलाओं में तो आज का जो रचना कर्म है उसके मुखे मुखे बिंदू क्या शिक्षारतियों को आज आज विमर्शवों की कविता बहुत लिखी जा रही है जैसे दलिचेतना की कविता भी लिखी जा रही है इसके साथ घूमडली करण की अभिव्यक्ती बहुत कविताओं में हो रही है समसामईक समस्याएं बहुत अभिव्यक्त हो रही हैं जैसे जो हमारा विकास है उसकी विसंगतियां क्या हैं बाजार वाज जो है उस पर बहुत कविताएं लिखी जा रही हैं तो इस समय जो समस्याएं आम आदमी झेल रहा है उन समस्याओं को अभिव्यक्त करने वाली कविता आप देखेंगे कि बहुत व्यापक रूप से लिखी जा रही और अनेक पीडियां उसमें सक्री हैं नए से नया कवी और पुराने से पुराना कवी उसमें शामिल है तो ये अनेक धाराएं हैं समकालीन कविता की जो अपने आपको अभिव्यक्त कर रही हैं और अपने समय की समस्याओं की अभिवेंजन अपनी कविता के माध्यम से कर रही हैं तो सिक्षार्थियों इस तरह से हमने हिंदी कविता की विकास यात्रा की पूरी परिक्रमा की और किस तरह से उसका विकास हुआ इसका एक पूरा परिप्रेट्ष प्रिष्ट भूमी आपके समक्ष प्रस्तुत किया गया मैं डॉक्टर वेद प्रकास जी का धन्यवाद करता हूँ कि उन्होंने बड़े सरल सब्दों में आप लोगों के समक्ष इतिहास को प्रस्तुत किया है आप अपने अध्यान सामगरी को पढ़ें और जो यह चर्चा हुई है उसका भी आप लाब उठाएं धन्यवाद